रहे किस तरह बस में बताया जा रहा है करीब 50 लोग सवार थे और ये बारात से भरी हुई बस थी जिसके ऊपर एक हाई टेंशन वायर गिर गया और उसकी चपेट में आने से लोग झुलस गए और उनकी मौत हो गई। बताया जा रहा है कि एक बच्चे को जरूर बचा लिया गया है। मुख्यमंत्री योगी ने भी इस हादसे पर संज्ञान लिया है और मृतकों के परिजनों के प्रति संवेदना उन्होंने जताई है। गाजीपुर में ये दुखद हादसा हुआ जहां बारात से भरी एक बस जा रही थी और अचानक हाई टेंशन वायर उस बस के ऊपर गिर गया। पूरी बस में करंट फैला और देखते ही देखते पूरी बस में आग लग गई और उसके अंदर बैठे हुए लोग झुलस गए जिनकी दर्दनाक मौत हो गई। मौत का ये आंकड़ा तकरीबन कितना है प्रशासन की तरफ से अभी नहीं कहा जा रहा है, लेकिन बताया जा रहा है कि जितने भी लोग इस बस में बैठे थे ज्यादातर लोग इस आग में झुलसे हैं, उसकी चपेट में आए हैं। हालांकि एक बच्चे को बचाया गया है, ये खबर है। और ये भी कहा जा रहा है कि इसी बस में जिस लड़की की शादी थी वो भी बैठी थी। इस बस में भीषण आग लग गई। आप दो तस्वीरें इस वक्त देख रहे हैं। रेस्क्यू दल मौके पर है, पानी डाल करके इस आग को बुझाया गया है। और फिलहाल मऊ अस्पताल से हमारे सहयोगी अभिषेक राय हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अभिषेक, क्या अपडेट आप दर्शकों को देना चाहेंगे? प्रशासनिक आंकड़ा क्या कह रहा है, कितने लोग घायल हैं और कितने लोगों की जान गई है?
देखिए जी, अभी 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 प्रशासन जी देखिए, गाजीपुर में ये हादसा हुआ है जहां मऊ के लोग रहने वाले थे और बताया जा रहा था कि बारात दुल्हन के पक्ष लोग थे, एक मंदिर में शादी थी, उसी मंदिर में सभी लोग जा रहे थे और शादी में शामिल होने के लिए बताया जा रहा है कि पुलिस ने उस रास्ते से जाने से मना भी किया था और जो बस थी दूसरे रास्ते से ले जाया गया, इसके बाद ये हादसा हुआ है। हालांकि एक मासूम बच्चे को मऊ जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जो पीड़ित जो महिला लेकर आई है उसका कहना है कि काफी लोग उसमें सवार थे मगर किसी का पता नहीं चला है। हालांकि वहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है और सारी जो बस में आग लगी थी उसको बुझा लिया गया और मौके पर प्रशासन पहुंचा है और पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटा हुआ है।
जांच पड़ताल की जा रही है। इस बीच अस्पताल से कोई जानकारी आपको मिल रही है कि कितने लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है, क्या इलाज के लिए किसी को हायर सेंटर भी रेफर करना पड़ा है और कितने लोगों की जान गई है?
बताया जा रहा था कि 4 की मौत की मामले में संज्ञान में आ रहा है कि 4 लोगों की मौत हो गई है, लेकिन अभी प्राइवेट ये बस थी, कितने लोग सवार थे मगर इसने ये कहना कि सारे लोग निकल गए थे या कितने लोग फंसे थे, अभी पूरे मामले में जांच पड़ताल चल रही। हालांकि ये बताया जा रहा है कि बस में काफी लोग सवार थे।
ठीक है अभिषेक, आप बने रहे। मनीष भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मनीष मौके पर मौजूद हैं। मनीष, किसी चश्मदीद से कोई बातचीत आपकी हो पाई है जो बता पाया हो कि हादसा कैसे हुआ? मनीष, आपको आवाज मिल पा रही है?
जी।
मनीष, किसी चश्मदीद से कोई बातचीत हो पाई है?
देखिए, अभी तक जैसा हमारे साथी मऊ से अभिषेक बता रहे थे कि क्योंकि जहाँ पे घटना स्थल है वो मऊ से नजदीक है, तो वहाँ से जिन लोगों को निकाला गया उनको मऊ के जिला अस्पताल ले जाया गया है और अभी तक 4 लोगों की इस दुर्घटना में मरने की खबर सामने आ रही है। लेकिन अभी भी आशंका बनी हुई है कि मृतकों की संख्या में बढ़ोतरी हो सकती है, मृतकों की संख्या ज्यादा हो सकती है। फिलहाल यहाँ पर रेस्क्यू कार्य चलाया जा रहा है और कुछ लोगों को मऊ के जिला अस्पताल भेजा जा रहा है। बताया जा रहा है कि ये बस जो है मऊ के ही केदियापुर गांव से दर्शन करने के लिए महाहर शिव मंदिर आई हुई थी, जहां पर यह दुर्घटना हुई है और रोड पर चलते हुए बस पर हाई टेंशन तार गिरा और ये दुर्घटना हो गई है। जी
मनीष, ये तार टूटकर बस पर गिरा या तार वहां बहुत नीचे से गया था, बस उसमें उसके संपर्क में आ गई? इसीलिए मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं कि किसी चश्मदीद से अगर आपकी बातचीत हो पाई हो तो वो बता पाएगा जिसने देखा हो इस हादसे को होते हुए।
देखिए, ये एक थोड़ा सा सन्नाटे वाला इलाका था, तो इसलिए अभी तक हमें प्रत्यक्षदर्शी तो इस मामले में नहीं मिल पाए हैं। लेकिन आपने जो एक सवाल खड़ा किया है, ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है कि क्या तार इतना नीचे तो नहीं था जिसमें बस टच कर गया हो, बस को छू गया हो या तार टूट कर गिरा। ये तो आगे जांच में स्पष्ट हो पाएगा कि दुर्घटना कैसे हुई थी। फिलहाल अभी तो जिला प्रशासन की पूरी तरह से रेस्क्यू के बचाव कार्य में लगा हुआ है और अभी बस यात्रियों को सुरक्षित निकालना, उन्हें इलाज के लिए पहुंचाना ये महत्वपूर्ण है। हालांकि ये सवाल जरूर खड़े होंगे कि जांच कैसे, दुर्घटना कैसे हुई है, क्या बिजली का तार।
मनीष, कौन कौन से अधिकारी मौके पर पहुंचे और उनके द्वारा अभी तक आधिकारिक तौर पर क्या जानकारी दी गई है?
देखिए, मौके पर गाजीपुर के डीएम पहुंच चुकी हैं, गाजीपुर के एसपी पहुंच चुके हैं और तमाम अन्य नीचे के अधिकारी पहुंच चुके हैं और वो मौके का मुआयना कर रहे हैं और अपने अधीनस्थों को लगातार निर्देश दे रहे हैं रेस्क्यू के लिए और बचाव कार्य हो रहा है। घायलों को या बस में सवार यात्रियों को जो झुलस गए हैं उन्हें अस्पतालों में भेजा जा रहा है। जी
फिलहाल क्या किसी अधिकारी से आपकी कोई बातचीत हो पाई है?
हाँ, देखिए, हमारी जिलाधिकारी से बात हुई है, हमारी पुलिस अधीक्षक से बातचीत हुई है। हालांकि दोनों इस समय अपने आप को बचाव कार्य में व्यस्त होने की बात कह रहे हैं और कह रहे हैं कि यात्रियों की जीवन को बचाना अभी उनके लिए महत्वपूर्ण है और उनसे जब आंकड़ों के विषय में बात की जा रही है, दुर्घटना के बारे में बात की जा रही है।
मनीष, जरा समझाइए, क्योंकि जो रास्ता हम देख रहे हैं ये रास्ता क्या बड़े वाहनों के लिए रास्ता उपयोग में लाया जाता है या फिर ये गलत रास्ते पर यह बस जा रही थी? हाईटेंशन लाइन क्योंकि दूर दूर तक हम देख रहे हैं, जो तस्वीर दिखाई दे रही है जहां पर बस में आग लगी है उससे थोड़ी पहले तार जाते हुए तो नजर आ रहे हैं, लेकिन ये रास्ता उतना फैमिलियर नहीं लग रहा है कि रोजाना इस्तेमाल होता हुआ हो या क्या हुआ है, बताइए जरा विस्तार से।
देखिए, ये महाहार मंदिर जाने वाली मुख्य सड़क नहीं थी और ये एक साइड लाइन थी। और आप जैसा कि तस्वीरों में भी देख सकते हैं, बड़ी सकरी सी सड़क है और कच्ची सी सड़क है और ये आम रास्तों में इसको शुमार नहीं किया जा सकता है। अब ये बात अभी आगे स्पष्ट होगी कि वो बस उस रास्ते से क्यों गुजर रही थी, क्या किसी दूसरी रोड पे जाम लगा था और उन लोगों ने दूसरा रास्ता चुना आने जाने के लिए। तो ये सड़क में आम लोगों का आम रूप से आना जाना नहीं था।
हाँ
हालांकि अगल बगल गांव बसे हैं तो गांव के लोग जरूर उस सड़क पर आते जाते रहे हैं और सड़क कच्ची दिख रही है, तो इसलिए इस बात को कहा जा सकता है कि ये आम रास्ता नहीं था और इधर से ये सड़क, इस सड़क पर ये बस कैसे आई है और क्यों गुजर रही थी, क्या वजह रही थी, अब ये बाद में ही स्पष्ट हो पाएगा।
ठीक है,
लेकिन कुल मिलाकर ये मुख्य सड़क नहीं कहा जा सकती। जी
हाँ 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 ठीक है मनीष, आप बने रहे हमारे साथ। एक बार दर्शकों को पूरी खबर फिर से बता दें। गाजीपुर से हृदय विदारक की तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, जहां पर ये बस इस रास्ते से गुजर रही थी, अचानक से हाई टेंशन लाइन की चपेट में आती है और बस में सवार किसी भी यात्री को निकल पाने का समय नहीं मिलता। बस में आग लग जाती है और देखते ही देखते आग ने पूरी बस को अपनी चपेट में ले लिया। बताया जा रहा है कि तकरीबन 50 यात्री उस वक्त बस में सवार थे। ये सभी एक शादी समारोह में शामिल होने के लिए जा रहे थे। बताया जा रहा है कि दुल्हन पक्ष के लोग इसमें सवार थे। एक जानकारी ये भी मिल रही कि दुल्हन भी इसी बस में सवार थी और सभी आग में पूरी तरीके से झुलस गए हैं। अब तक 4 मौत की पुष्टि हो गई है। मौके पर मौजूद लोगों ने घायलों को अस्पताल पहुंचाया, कई लोगों को मऊ के जिला अस्पताल पहुंचाया गया है, वहां उनका इलाज चल रहा है। एक जानकारी मिल रही है कि एक बच्चा फिलहाल सुरक्षित है, उसको अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मनीष, बच्चे को लेकर क्या जानकारी मिल पाई है, उसकी स्थिति इस वक्त क्या है? मनीष, आपको आवाज मिल पा रही है? एक जानकारी मिल रही है कि एक बच्चा इस हादसे में बचाया गया है, उसको फौरन अस्पताल ले जाया गया है, उसकी क्या स्थिति है उसके बारे में बताइए।
देखिए, अभी तक जो जानकारी मिल पाई है कि जो लोग भी इस हादसे का शिकार हुए हैं वो गंभीर रूप से झुलसे हुए हैं और तमाम लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है। अब अस्पताल भेजा जा रहा है लोगों को और कुछ देर बाद ये मालूम चलेगा, डॉक्टर जब परीक्षण करेंगे कि इन घायलों की स्थिति क्या है, क्या इसमें सुधार हो सकता है और घायलों की एग्जैक्ट संख्या के बारे में भी तभी जानकारी मिल पाएगी। और लगातार चूंकि बचाव कार्य चल रहा है, आपको बता दें कि ये जो हादसा जहां पर हुआ है वो एक पक्की सड़क से दूसरी ओर एक रास्ता कट रहा था जहां से ये बस गुजर रही थी और एक भीषण हादसा है।
जी
इसमें आशंका है कि बहुत सारे लोग घायल हुए होंगे, बहुत सारे लोग झुलसे हैं, बहुत सारे आशंका व्यक्त की जा रही है कि कई लोगों की मौत भी हो चुकी है। अभी तक 4 लोगों की मौत की बात सामने भी आई है, लेकिन अभी सही अनुमान कोई भी नहीं लगा पा रहा है कि बस में कितने लोग सवार। हालांकि मौके पर हम लोग पहुंच चुके हैं, यहाँ की गाड़ी भी है यहाँ पे।
मनीष, जिला मुख्यालय से दूरी कितनी है जहां पर यह हादसा हुआ है, और अधिकारी अगर वहां पहुंच गए हैं तो उनको एग्जैक्ट आंकड़े बता पाने में कठिनाई क्यों आ रही है? क्योंकि हम देख पा रहे तस्वीरों में कि आग बुझा ली गई है और वहां पर जो लोग मौजूद हैं वो आग बुझाते हुए नजर आ रहे हैं, तो अधिकारी अभी कुछ भी सही स्थिति बता पाने में सक्षम क्यों नहीं है?
देखिए, वो भी लोगों से जानकारी लेने में अधिकारी लगे हुए हैं और क्योंकि ये इतना हादसा है कि अभी इस हादसे को लेकर पहले बचाव का चीजें हो रही हैं। हम मौके पर आपको बता दें कि कई आधा दर्जन से ज्यादा एम्बुलेंस पहुंची हैं और उनमें से कुछ बस यात्री जो झुलसे हुए थे उनको बाहर निकाल के अस्पतालों में भेजा गया है। फायर ब्रिगेड की गाड़ी भी मौके पर पहुंची है। हालांकि आग बुझाई जा चुकी है, लेकिन अभी तक पूरे यात्रियों को रेस्क्यू नहीं किया जा सका है। और एक सरकारी अमला, बड़ा सरकारी अमला वहां पर लगा हुआ है। लोगों की भारी भीड़ भी लगी हुई है और ऐसे में कोई भी अधिकारी अभी बहुत कुछ बता नहीं पा रहा है और या तो उस अधिकारी को खुद भी नहीं मालूम है कि दुर्घटना कैसे हुई, क्यों हुई और दुर्घटना में क्या कैजुअलिटी हुई है।
हाँ
अभी अधिकारियों के पास शायद खुद ही ये जानकारी नहीं है। जी
बिल्कुल, और आप बता रहे हैं जिस तरीके से अभी अधिकारियों की पहली प्राथमिकता है कि घायलों को उचित उपचार दिया जा सके और जितने लोगों की जान बचाई जा सके उनको फौरन राहत बचाव कार्य से जोड़ा जाए।
ठीक है,
और हम तस्वीरें भी दिखा रहे हैं, एक तरफ धुएं का काला गुबार जो अब से थोड़ी देर पहले की तस्वीरें और दूसरी तरफ पानी डाला जा रहा है उस बस के ऊपर जिस पर आग को लगभग बुझा लिया गया है। कितनी देर पहले की ये घटना है मनीष, और बड़ी बात ये कि जो परिवार और जो लोग इसके अंदर शामिल थे वो कहाँ से आ रहे थे, किस ओर उनको जाना था, और खबर है कि पुलिस ने उनको रोका भी था कि वो उस रास्ते का उपयोग ना करें, लेकिन फिर भी उसी रास्ते से बस गए।
देखिए, हम आपको बता दें कि तकरीबन 1 घंटे पहले की घटना है और ये गाजीपुर के मरदा थाना क्षेत्र के महाहर धाम के आसपास की ये घटना है, जहाँ पर अभी तक मिली जानकारी के अनुसार कि मऊ जनपद के दिव्यापुर गांव से रहने वाले कुछ लोग थे, दर्शन करने के उद्देश्य से महाहर के शिव मंदिर में आए थे और दर्शन करने ये जा रहे थे, आ रहे थे। और आपको बताते हैं कि ये जो सड़क है, ये सड़क का भी निर्माण ही हो रहा था और इस सड़क निर्माणाधीन है और इस सड़क से ये बस यहाँ से गुजरी है और सड़क के बिल्कुल आर पार बिजली के तार लगे हुए हैं और इस कच्ची सड़क पे जब बस गई है तो बिजली के तार की चपेट में हाई टेंशन तार, जिसमें मिनिमम 11,000 वोल्ट का करंट लगातार प्रवाहित होता रहता है और उसमें वो चपेट में आ गई है और करंट की चपेट में आने से ही बस में आग लग गई है और देखते ही देखते आग पूरे बस को अपनी चपेट में ले लेती है और बस में सवार यात्रियों में जब चूंकि आग लग चुकी होती है तो बाहर निकलना भी उनके लिए बेहद दुरूह था, मुश्किल। ऐसे में ये गंभीर हादसा हुआ है। जी।
बिल्कुल, ये गंभीर हादसा हुआ है और मरने वालों का आंकड़ा बढ़ भी सकता है क्योंकि बहुत से लोगों की हालत जो है वो गंभीर बनी हुई है। हालांकि एक बच्चे को ज़रूर बचाया गया है। और इस वक्त ओपी सिंह जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं, डीआईजी हैं वाराणसी से, हमारे साथ फोन लाइन पर हैं। सर, आपसे जानना चाहेंगे आधिकारिक आंकड़ा क्या है और ये हादसा किस तरह पेश आया, क्या जानकारी आप दर्शकों को देना चाहेंगे?
ये बारात से बड़ी बस थी जो हाई टेंशन लाइन से टच हो जाने की वजह से उसमें आग लग गई है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एसपी मौके पे हैं और हमारा पुलिस बल है, घायलों को भेज दिया गया है। अभी पूरी जानकारी नहीं मिल पाई है। अब तक लगभग 4 या 5 लोगों के मृत होने की सूचना है और जैसे ही पूरी जानकारी भी हम बात कर रहे हैं, लगातार रेस्क्यू चल रही है और पूरी जानकारी होगी आपको बताया जाएगा।
जी, तकरीबन कितने लोग इस बस में सवार होंगे? और खबर ये भी है कि पुलिस ने उस रूट से जाने से रोका भी था, लेकिन फिर भी वो बस गई।
अधिकारी हैं क्योंकि भीड़ में है तो अभी उनसे वार्ता नहीं हो पा रही ठीक से।
जी।
जैसे ही फ्री होते हैं मैं पूरा डिटेल लेकर के आपको अवगत।
जी, क्या कुछ लोगों को हायर सेंटर भी रेफर करना पड़ा है या सबका इलाज वहीं जिला अस्पताल में किया जा रहा है?
जो भी थे एम्बुलेंस वहाँ मौके पे तत्काल पहुंच गई, लोकल पुलिस मौके पे पहुंच गई, हॉस्पिटल भेजा गया। हमारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एसपी भी मौके पे हैं और शीघ्र ही शेष जानकारी हम आपको शेयर करेंगे।
तो 4 से 5 लोगों के हताहत होने की सूचना है, तकरीबन कितने लोग घायल होंगे?
जी जी जी। अब अभी घायलों की सूचना हॉस्पिटल से संपर्क करके हम आपको बता पहुंच रहे हैं लोग।
जी, जानकारी के लिए जानकारी के लिए शुक्रिया आपका। तो हमारे साथ डीआईजी वाराणसी जुड़े और उन्होंने कहा कि 4 से 5 लोग अभी तक हताहत हुए हैं और घायलों का आंकड़ा कितना है उस पर आधिकारिक जानकारी अब से थोड़ी देर बाद उपलब्ध करवाई जाएगी, क्योंकि फिलहाल प्राथमिकता है कि मरीजों को उचित उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया जाए और उनकी जान बचाई जाए।
आप देख रहे हैं news18 Uttar Pradesh Uttarakhand.